Hello everyone, welcome to online study point. आज है 5 नवंबर और आज की इस वीडियो में देखिए हम 5 नवंबर के क्वेश्चन तो डिस्कस नहीं करेंगे। पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि फेस्टिवल सीजन चल रहा है, तो अभी 2-3 दिनों से क्या है कि मोस्टली वेबसाइट में क्वेश्चन अपलोड हो नहीं रहे हैं और कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल करके सामने आ नहीं रही है। अभी टॉप में चल रहा था कोप 26 यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 26 का आयोजन जो कि स्कॉटलैंड के ग्लासगो में किया गया। इससे निकल करके 4-5 इंपॉर्टेंट पॉइंट ये सामने आए थे, वो मैंने आप लोगों को कवर करा दिया है। अब देखिए कल दिवाली थी और कुछ इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा क्वेश्चन तो निकल करके सामने नहीं आए हैं। बस ये है कि अयोध्या में अभी हाल ही में नौ लाख से अधिक दिए जला करके इसने फिर से एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज कर दिया है। तो आज हम क्या करेंगे, आज के इस वीडियो में हम हमने 1 नवंबर से 4 नवंबर तक जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए थे इसी का हम एक क्विक रिवीजन करते चलेंगे। टोटल 20 क्वेश्चन आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो वीडियो के लिए आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। चलिए एक क्विक रिवीजन करते हैं जो कि हमने कल ऑलरेडी पढ़ रखा था। भारत ने स्कोप 26 में 2070 का लक्ष्य रखा है जीरो कार्बन उत्सर्जन का। डेयरी सहकार योजना की शुरुआत गुजरात ने शुरू की है और गुजरात में शुरू की गई है। मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना उत्तराखंड से इसकी शुरुआत की गई है। 5 से 11 साल तक के बच्चों के लिए फाइजर टीके को मंजूरी प्रदान की है अमेरिका ने। जो अमरिंदर सिंह है, कैप्टन अमरिंदर सिंह, पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री, इन्होंने एक नई पार्टी का ऐलान किया है, लोक कांग्रेस पार्टी। जलवायु वित्त के लिए विकसित देश वर्ष 2023 में 100 बिलियन डॉलर का फंड जुटाने में सक्षम होंगे। और जी ट्वेंटी नेताओं ने ग्लोबल वार्मिंग को 1.5 डिग्री सेल्सियस के नीचे रखने पर सहमति व्यक्त की है। दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी माइक्रोसॉफ्ट बनी और फेसबुक का नाम बदल करके मेटा किया गया है। पवन कपूर ये रशिया में भारत के राजदूत नियुक्त किए गए हैं। तो चलिए अब हम रिवीजन अपना शुरू करते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री आवास भू अधिकार योजना की शुरुआत की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। इस योजना के तहत, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, भू अधिकार योजना, ऐसा परिवार जिनके पास मतलब कि पति पत्नी और बच्चे हैं, इनके पास खुद की ज़मीन नहीं है, तो इन्हें प्लॉट देने का निर्णय लिया गया है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। भोपाल से लगभग 40 किलोमीटर दूर स्थित है भीमबेटका। भीमबेटका जिसे यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया जा चुका है। और इसी भीमबेटका में कुछ समय पहले ही दुनिया का सबसे पुराना पशु जीवाश्म पाया गया है, जिसका नाम डिकिंसोनिया रखा गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल ये हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। होशंगाबाद का नाम बदल करके हाल ही में नर्मदापुरम किया गया है। सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क ये मध्य प्रदेश में स्थित है, जैसे कि कान्हा किसली, वन विहार, पेंच, पन्ना, सतपुड़ा, बांधवगढ़, ये सभी स्थित है मध्य प्रदेश में ही। मैंने कल आप लोगों से दो इंपॉर्टेंट सवाल पूछे थे, जिसमें कि थॉमस कप किसने जीती है।
इंडोनेशिया ने और ऊबर कप जीत ली है चाइना ने। और दूसरे का राइट आंसर था ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ को हटा करके हाल ही में बारबाडोस ने अपना पहला राष्ट्रपति चुना है। बारबाडोस एक कैरिबियाई कंट्री है। यहाँ साथ में इंडोनेशिया भी होगा, इसे मैं पीडीएफ में मॉडिफाई कर दूंगी। ब्लूमबर्ग बिलियनर इंडेक्स के मुताबिक 100 बिलियन डॉलर की लिस्ट में कौन टॉप पर है, ये आंसर, इसका आंसर आप लोगों को बताना है। और ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किस राज्य में दून ड्रोन मेला 2021 की शुरुआत की है। फिर अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पब्लिक अफेयर इंडेक्स जारी किया गया, इसमें कौन सा राज्य टॉप पर है? तो पब्लिक अफेयर इंडेक्स में लगातार टॉप पर बना हुआ है केरल। तो बड़े राज्यों की यदि हम बात करें तो केरल, तमिलनाडु और तेलंगाना। चलिए हम बड़े राज्य छोटे राज्य इसके बारे में पहले डिस्कस कर लें। बड़े राज्यों में केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना, छोटे राज्यों में सिक्किम, मेघालय, मिजोरम और यूटीज की यदि हम बात करें तो पुदुचेरी, जम्मू कश्मीर और चंडीगढ़ का स्थान आता है। मतलब कि इस राज्य में शासन की क्या क्वालिटी है, किस तरह से कोविड नाइन्टीन अभी जो बीच में आए थे, इसकी दूसरी लहर भी आई थी, इसे कंट्रोल करने के लिए राज्य सरकार ने कैसे प्रयास किए हैं, इस पर ये रैंकिंग रिलीज की गई है। केरल इसमें रहा था टॉप पर बड़े राज्यों में। केरल की राजधानी तिरुअनंतपुरम है, जहां भारत का पहला स्पेस टेक पार्क स्थापित किया गया है। केरल और किस मामले में टॉप पर है? तो ये हेल्थ इंडेक्स, इसके अलावा स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स, इसमें भी ये टॉप पर रहा था। और यदि आप फर्स्ट टाइम चैनल को विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप लोगों को हमारे सभी नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। फिर हमने डिस्कस किया था कि एप्पल फेस्टिवल अभी हाल ही में कहाँ सेलिब्रेट किया गया है? जम्मू कश्मीर में। जो हमारे केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और जम्मू कश्मीर के जो उपराज्यपाल हैं मनोज सिन्हा, इन्होंने इसका उद्घाटन किया है। तो जो सेब उत्पादक हैं इन्हें एक तरह का प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराने के लिए इस फेस्टिवल का उद्घाटन किया गया है। दो मिलियन मीट्रिक टन से अधिक एक साल में, मतलब कि पूरा वार्षिक उत्पादन यदि हम देखें तो दो मिलियन मीट्रिक टन से अधिक जम्मू कश्मीर में सेब का उत्पादन होता है और कुल राष्ट्रीय उत्पादन में ये 87% सहभागिता निभाता है। और जम्मू कश्मीर में लगभग 30% आबादी इससे जुड़ी हुई है सेब उत्पादन से। जम्मू कश्मीर की यदि हम बात करें तो देखिए एक ही फैक्ट इससे यदि हम रिलेट कर सकें, क्योंकि 20 क्वेश्चन केवल क्विक रिवीजन कर रहे हैं, तो दुनिया का सबसे ऊंचा रेल ब्रिज ये इसी जम्मू कश्मीर में स्थापित किया गया है। किस नदी पर? तो ये चिनाब नदी पर। ये मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी था। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो डायरेक्टर जनरल है टेड्रोस अधानोम घेब्रेयेसस, इनका जो कार्यकाल है एक्सटेंड किया गया अगले पाँच साल के लिए, मतलब ये डब्ल्यू एच ओ के अगले पाँच साल के लिए और इसके अध्यक्ष रहने वाले हैं। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना ये की गई थी 1948 में, हेडक्वार्टर स्थित है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। हाल ही में चाइना को मलेरिया मुक्ति ये भी हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा किया गया है। संयुक्त राष्ट्र जलवायु सम्मेलन, या आप कह सकते हैं कि हाल ही में कोप 26 का आयोजन कहाँ किया गया? ये स्कॉटलैंड के ग्लासगो में किया गया है, जिसमें कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ये पार्टिसिपेट करने पहुंचे थे। लगभग 200 देशों के प्रतिनिधि इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जो कि 31 अक्टूबर से 15 नवंबर तक चलने वाला है।
फिर देखिए, इटली ने अभी हाल ही में किसकी अध्यक्षता की है? तो अभी जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है इसका सोलहवां एडिशन ये होस्ट किया है इटली ने, जबकि भारत इसका अठारहवां एडिशन होस्ट करेगा 2023 में। जापान की राजधानी टोक्यो में इस साल के ओलंपिक संपन्न हुए थे। ये है स्कॉटलैंड, जिसके बारे में अभी मैंने आप लोगों को बताया है। कोविड नाइन्टीन की नोवैक्स टीके को हरी झंडी देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है इंडोनेशिया। देखिए, इंडोनेशिया में अब इंडोनेशिया ने अभी हाल ही में इस नोवैक्स वैक्सीन को मंजूरी दी है। ये जो वैक्सीन है इसे स्टोर करने के लिए कम तापमान की ज़रूरत नहीं होगी और दुनिया के जो गरीब देश हैं यहाँ भी इसकी आपूर्ति को बढ़ावा देने का एक मौका मिल रहा है। दो वैक्सीन इसकी दी जाएंगी। दो वैक्सीन कहने का मतलब है दो डोज, दो खुराक नोवैक्स टीके की। इंडोनेशिया की यदि हम बात करें तो इसकी कैपिटल है जकार्ता, करेंसी ये है इंडोनेशियाई रुपी। माउंट मेरापी ज्वालामुखी इसमें विस्फोट हुआ, इंडोनेशिया से रिलेटेड है। बात की जा रही है पहले देश की, तो जो ब्रिटेन है क्लाइमेट इमरजेंसी लागू करने वाला पहला देश है। लग्जमबर्ग पब्लिक ट्रांसपोर्ट को फ्री करने वाला ये दुनिया का पहला देश बन गया है। फिर अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने ई वाहनों की खरीद पर पंजीकरण शुल्क पर कितने प्रतिशत छूट की घोषणा की है? तो ये घोषणा की गई है सौ प्रतिशत छूट की, और ये जो छूट है इकतीस दिसंबर 2025 तक चलेगी। दो पहिया वाहनों के लिए अधिकतम पाँच हज़ार, तीन पहिया वाहनों के लिए दस हज़ार और फोर व्हीलर यदि कोई लेगा तो पचास हज़ार रुपये तक की सब्सिडी ये प्रोवाइड कराएगी ओडिशा गवर्नमेंट। कुल मिलाकर के ई वाहनों को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार की ये पहल है। ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर, मुख्यमंत्री नवीन पटनायक, राज्यपाल है गणेशी लाल। उत्तर प्रदेश की कंधमाल हल्दी को जीआई टैग मिला है और जो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन है इसके द्वारा ऐलान किया गया है कि 2023 का जो हॉकी मेंस वर्ल्ड कप होगा इसे ओडिशा ही होस्ट करने वाला है। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी द्वारा किस वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर चुना गया है? तो ये चुना गया है वैक्स को, मतलब कि वैक्स ऐसा शब्द रहा जो कि सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया गया, इसी के साथ इसे चुना गया है word of the year Oxford dictionary के द्वारा। फिक्की के नए महानिदेशक के रूप में किसकी नियुक्ति की गई है? अरुण चावला की। फिक्की यानी कि federation of Indian chamber of commerce and industry, जो कि भारत का सबसे बड़ा और पुराना व्यापारिक संगठन है, 1927 में स्थापना हुई, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। उदय शंकर ये हैं इसके अध्यक्ष, महानिदेशक बन गए हैं अरुण चावला। अवीक सरकार प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के दोबारा से अध्यक्ष बने हैं। सोमा मंडल है steel authority of India limited की पहली महिला अध्यक्ष और राजीव कुमार है नीति आयोग के उपाध्यक्ष। मैं ये समझती हूँ यदि आप daily current affair अटेंड करते हैं तो आप लोगों को मुंह जुबानी सारी चीज़ें मैं आप लोग कहती हूँ ना, वो तो आप लोगों को रट चुकी होंगी। फिर हमने डिस्कस किया था कि जो हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुशील चंद्रा, इन्होंने अभी हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति चुनाव की देखरेख की है। हाल ही में उज्बेकिस्तान में राष्ट्रपति के चुनाव संपन्न हुए हैं और दोबारा से राष्ट्रपति के रूप में शामिल या दोबारा से यहाँ के राष्ट्रपति बन गए हैं शौकत मिर्जियो।
जिन्हें चुनाव में 80 प्रतिशत से अधिक वोट मिले हैं। पाँच साल के कार्यकाल के लिए इन्हें चुना गया। तो इसी उज्बेकिस्तान में ये जो राष्ट्रपति के चुनाव संपन्न हुए, इसकी निगरानी रखने के लिए जो हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा, इन्होंने तीन सत, तीन सदस्यीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किया है। उज्बेकिस्तान की यदि हम बात करें, इसकी कैपिटल है ताशकंद, करेंसी है उज्बेकिस्तानी सोम। उज्बेकिस्तान और कजाकिस्तान के बीच में आप देख सकते हैं ये है अरल सागर। अगला क्वेश्चन है, नवंबर 2021 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने किस वर्ष तक जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य रखा है? तो देखिए अभी मैंने बताया जो कोप 26 चल रहा है, इसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा वादा किया गया है कि भारत 2070 तक जीरो कार्बन उत्सर्जन का जो लक्ष्य है ये हासिल कर लेगा। क्योंकि यदि देखा जाए तो अपना जो देश है ये ग्रीन हाउस गैसों का दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा उत्सर्जक है। पहला है चाइना, दूसरे स्थान पर यूएसए है, तीसरे स्थान पर भारत आता है। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इस कॉन्फ्रेंस में ये वादा कर दिया गया है कि भारत इसे कंट्रोल करेगा और 2070 तक इस टारगेट को पूरा कर सकेगा। अन्य कंट्रीज़ के द्वारा भी कुछ टारगेट हैं, जैसे कि यूएसए, यूके, यूरोपीय यूनियन, ऑस्ट्रेलिया, इन्होंने 2050 टारगेट रखा है, जबकि सऊदी अरब, चाइना, रशिया के द्वारा ये टारगेट 2060 तक का रखा गया है। डेयरी सहकार योजना की शुरुआत हाल ही में गुजरात में की गई है। गृह मंत्री अमित शाह ने इसकी शुरुआत की है गुजरात के आनंद में, क्योंकि आनंद में ही हेडक्वार्टर स्थित है अमूल का। अमूल अपनी स्थापना के पचहत्तर साल ये पूरे करने वाला है। 1946 में इसकी स्थापना हुई थी। तो उस हिसाब से इसका जश्न मनाने के लिए अमूल द्वारा आयोजित एक समारोह में इसकी घोषणा की गई है डेयरी सहकार योजना की। पर्पस है कि किसानों की आय को दो गुना किया जाए और भारत सॉरी आत्मनिर्भर भारत बनाने के पर्पस से इसे लॉन्च किया गया है। पंजाब के जो पूर्व मुख्यमंत्री थे कैप्टन अमरिंदर सिंह, ये तो आप जानते हैं, इन्होंने कुछ समय पहले ही कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दिया और अब इन्होंने अपनी एक नई पार्टी का ऐलान किया है जो कि लोक कांग्रेस पार्टी के नाम से जानी जाएगी। पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री रहे थे। अगला क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी नेताओं ने ग्लोबल वार्मिंग को कितने डिग्री सेल्सियस नीचे रखने की आवश्यकता पर सहमति व्यक्त की है? अगेन कोप ट्वेंटी सिक्स से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो वैश्विक या जी ट्वेंटी नेताओं के द्वारा ये जो सहमति है वन पॉइंट फाइव डिग्री सेल्सियस पर रखी गई है। मैंने आप लोगों को बताया था कि आईपीसीसी ने पहले ही अपनी रिपोर्ट, मतलब कि जो कोप ट्वेंटी वन हुआ था फ्रांस की राजधानी पेरिस में, कब हुआ था? 2015 में। इसने आई इसमें आईपीसीसी ने पहले ही दुनिया को चेतावनी दी थी कि यदि दुनिया का जो वैश्विक टेम्परेचर है, यदि ये दो डिग्री सेल्सियस यानी कि इसे टोटल कुल मिलाकर के 1.5 डिग्री सेल्सियस तक कंट्रोल करना ही होगा, क्योंकि यदि कंट्रोल नहीं हो पाए तो बड़े-बड़े ग्लेशियर है जो पिघलने लगेंगे। ग्लेशियर पिघलेंगे तो समुद्र का जलस्तर बढ़ेगा, समुद्र का जलस्तर बढ़ेगा तो जो समुद्र के किनारे बसे छोटे-छोटे देश हैं ये इसमें समा सकते हैं। और ये जो 1.5 डिग्री सेल्सियस का लक्ष्य है इसे अचीव करने में सभी देशों को सहभागिता दिखानी होगी। नीति आयोग की रिपोर्ट कहती है कि भारत के लगभग 30% आबादी, या आप कह सकते हैं लगभग 40 करोड़ जनता ऐसी है जिनका कोई भी स्वास्थ्य बीमा नहीं है। मतलब कि लोग घर का इंश्योरेंस कराते हैं, गाड़ी का इंश्योरेंस कराते हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है हेल्थ का इंश्योरेंस, ये नहीं करवा पाते। तो नीति आयोग की ये रिपोर्ट है।
नीति आयोग, इसकी स्थापना 2015 में की गई। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ये हैं इसके अध्यक्ष, उपाध्यक्ष राजीव कुमार, सीईओ ये हैं अमिताभ कांत। अगला क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज यानी कि तिरपन मैचों में सौ विकेट लेने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी ये बन गए हैं राशिद खान। देखिए आंसर इसमें ऑलरेडी टिक है, राशिद खान जो कि अफगानिस्तान अफगानिस्तान से बिलोंग करते हैं और इन्होंने किनका रिकॉर्ड तोड़ा है, तो इन्होंने श्रीलंका के पूर्व तेज गेंदबाज लसिथ मलिंगा का रिकॉर्ड तोड़ दिया है, क्योंकि लसिथ मलिंगा ने ये जो उपलब्धि थी छिहत्तर मैचों में इन्होंने सौ विकेट का आंकड़ा पूरा किया था, जबकि इससे भी कम मैच में यानी कि तिरपन मैचों में सौ विकेट का आंकड़ा ये पूरा कर लिया है अफगानिस्तान के राशिद खान ने। अगला क्वेश्चन है, जितेंद्र सिंह ने किस शहर में सरदार पटेल लीडरशिप सेंटर राष्ट्र को समर्पित किया है? तो इसका उद्घाटन अभी हाल ही में मसूरी उत्तराखंड में किया गया है। जो लबासना है, लबासना जहां आईएएस को ट्रेनिंग दी जाती है, लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय अकादमी मसूरी में इसका उद्घाटन किया गया। किस मौके पर? तो अभी हाल ही में इकतीस अक्टूबर को क्या मनाया गया? नेशनल यूनिटी डे यानी कि राष्ट्रीय एकता दिवस, जो कि सरदार पटेल जी के जन्मदिन के अवसर पर ये हम मनाते हैं। इसी के मौके पर मसूरी में इस लीडरशिप सेंटर का उद्घाटन किया गया है। वाराणसी में रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने किया था। और नागपुर जो कि संतरा नगरी है, यहाँ नितिन गडकरी जी के द्वारा भारत के पहले एलपीजी संयंत्र का उद्घाटन किया गया था। फिर अगला क्वेश्चन है, देखिए अब ये क्वेश्चन फिर से रिपीट हो गया। पब्लिक अफेयर इंडेक्स में मैंने बता ही दिया है, बड़े राज्यों में टॉप पर है केरल, छोटे राज्यों में टॉप पर है गोवा, और यूटीज़ में कौन टॉप पर है? तो यूटीज़ में टॉप पर रहा है पुदुचेरी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पाँच से ग्यारह साल तक के बच्चों के लिए फाइजर टीके को मंजूरी किसने प्रदान की है? तो इनमें से जो अमेरिका है इसने पाँच साल से ग्यारह साल तक के बच्चों के लिए फाइजर टीके को मंजूरी प्रदान कर दी है और अमेरिका में बच्चों को लगने वाली ये पहली वैक्सीन फाइजर ही बन गई है। अमेरिका की यदि हम बात करें, कैपिटल है Washington DC, currency US dollar, prime minister sorry president है जो बाइडन, वाइस प्रेसिडेंट है कमला हैरिस जो कि भारतीय मूल की हैं। ये है फाइव ग्रेट लेक्स। यूएस और कनाडा को विभाजित करने वाली जो नदी है इसका नाम है सेंट लॉरेंस रिवर, जबकि यूएस और मेक्सिको को विभाजित करने वाली जो नदी है इसका नाम है रियो ग्रैंडे रिवर। अगला क्वेश्चन है कि सोशल मीडिया कंपनी ने अपना नाम बदल करके मेटा किया है, तो इनमें से मैंने बताया ही है फेसबुक ने अपना नाम बदल करके मेटा कर लिया है। मेटा जो कि ग्रीक भाषा का शब्द है जिसका मतलब होता है परे, जो कि भविष्य के मकसद को दर्शाता है, तो फेसबुक ने ये नाम बदल लिया है। फेसबुक की स्थापना 2004 में मार्क जकरबर्ग के द्वारा की गई थी। हेडक्वार्टर इसका कैलिफोर्निया यूएसए में स्थित है। सीईओ ये मार्क जकरबर्ग ही है। और गूगल का हेडक्वार्टर ये कैलिफोर्निया यूएसए में है। सुंदर पिचाई ये भी भारतीय मूल के हैं जो कि इसके सीईओ हैं। और इंस्टाग्राम को फेसबुक ने पहले ही खरीद लिया है। मैंने कल आप लोगों से जो सवाल पूछे थे इसका राइट आंसर क्या था? उपरोक्त सभी। आप लोगों के लिए आज का सवाल है, किस देश ने पहले स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट नूरी का सफल परीक्षण किया है? तो इसका आंसर जो भी कमेंट बॉक्स में बताएंगे। वीडियो यदि पसंद आया है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.